Hello everyone, welcome to OOkul. OOkul में आप सभी का स्वागत है। आइए अपने अपने इस कोर्स को आगे बढ़ाएंगे, that is India Physical Environment Geography NCERT class 11th को। ठीक है, चैप्टर सेकंड में हम लोग हैं स्ट्रक्चर एंड फिजियोग्राफी, और आज हम करेंगे इसका पार्ट 5 जो कि मोस्ट प्रोबेबली इस चैप्टर का लास्ट पार्ट होगा। ठीक है, तीन फिजियोग्राफिक डिविजन्स हमारे बचे हुए हैं, that is your Indian desert, coastal plains और आइलैंड्स, वो आज हम मोस्ट प्रोबेबली कवर कर लेंगे। तो अभी तक हमने जो भी चीज़ें पढ़ी हैं वो I hope कि आप लोगों को समझ में आ रही होंगी, सब कुछ सही से पसंद आ रहा होगा। ठीक है, जैसे कि मैंने पिछली बार बोला था कि कुछ मैप वगैरह का यूज़ करके चीज़ें समझाई हैं, तो I hope कि आपको वो जो तरीका है, जो कंसेप्ट है, वो पसंद आ रहा है। ठीक है, पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लोगों को पता चलना चाहिए कि इस तरीके की कुछ चीज़ें चल रही हैं जो कि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। ठीक है, और जो लोग यहाँ पर पहली बार आए हैं वो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए सो that की वीडियोस जब भी आते हैं उसकी नोटिफिकेशंस मिस ना हो। ठीक है, आपके पास सारे के सारी पूरी की पूरी बुक जो है वो कवर की जाएगी। अभी तक हम लोग इंडिया की जो, जो पहले वाली फिजिकल Geography है, that is fundamentals of physical geography, वो पूरी तरीके से कवर कर चुके हैं इस प्लेटफॉर्म पे। ठीक है, जो क्लास ट्वेल्थ की ह्यूमन Geography है उसको भी हम 8 चैप्टर तक, 10 में से 8 चैप्टर उसके भी कवर कर चुके हैं, यानी कि 80% वो किताब भी हो चुकी है, वो कोर्स भी हो चुका है। और ये वाला भी जो है कि अब 7 चैप्टर इसमें टोटल है और उसमें से हम सेकंड चैप्टर को मोस्ट प्रोबेबली आज कवर कर लेंगे। ठीक है, तो आप कह सकते हैं कि अराउंड 30% के आसपास ये भी आज कवर हो जाएगा। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर किस तरीके से पूरे कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से पूरी की पूरी Geography चल रही है। और बाकी भी और भी सारे कुछ कोर्सेज हैं जो आप यहाँ पर हमारे चैनल पर देख सकते हैं कि इंडियन पॉलिटी आप लोगों के लिए यहाँ पर आ रही है। ठीक है, इंडियन पॉलिटी के कुछ वीडियोस यहाँ पर आप लोगों को मिल रहे हैं और हिस्ट्री यहाँ पर कुछ है, कुछ I S F R की वीडियोस पड़ी हुई हैं और कुछ अभी हम इसमें कुछ और भी जो वीडियोस हैं वो और आप लोगों के लिए लेके आएंगे आगे आने वाले टाइम में। हमारे पास जो रिक्वायरमेंट आप लोगों की आई है, जो आप लोगों की डिमांड आई है, इकोलॉजी एनवायरनमेंट की कुछ डिमांड है, ठीक है, और कुछ Geography की कुछ और बुक्स को लेकर कुछ डिमांड है, वो अभी हम देखते हैं कि किस तरीके से आप लोगों की जो डिमांड होंगी वो क्या, मतलब कितनी डिमांड किस किस टॉपिक की, किस सब्जेक्ट की है, उसको लेकर फिर हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, बाकी आप लोगों का जो भी सुझाव है, जो फीडबैक है, कोई डिमांड है तो वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। ठीक है, तो फिलहाल हम आज इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और प्लीज लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करेंगे। देखिए, तो आज हमें स्टार्ट करना है the Indian desert से। ठीक है, थोड़ा सा मैप की हेल्प आप ले सकते हैं। आपको पता है कि जो हमने अरावली हिल्स बनाए थे, ठीक है, अरावली की जो हम पहले दिन से बात कर रहे हैं इस चैप्टर में, उसका जो नॉर्थ वेस्ट पार्ट है, हमने ऐसे करके कुछ अरावली बनाया है। हमारा गल्फ ऑफ कच्छ से लेकर यहां तक हमने बताया था कि दिल्ली में इस तरीके से अरावली है। तो इसका जो नॉर्थ वेस्ट पार्ट है, यानी कि जो ये वाला रीजन है, this is your great Indian desert. ठीक है, it is a land of undulating topography dotted with लॉन्जिट्यूडिनल ड्यून्स एंड बरचांस, ठीक है। बरचांस देखिए यहाँ पर भी बना हुआ है, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि लास्ट टाइम भी मैं इसको एक्सप्लेन कर रहा था, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि ये बरचांस जो है वो बना हुआ है। और बाकी इसमें है लॉन्जिट्यूडनल ड्यून्स, ये भी एक तरीके का लैंड फॉर्म होता है जो वेव से बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज, एक टर्म और दिया गया है, that is your undulating topography. ये अनड्यूलेटिंग टोपोग्राफी होती है कि जो वेव फॉर्म्स की होती है, ठीक है। वेव फॉर्म आपने देखा है, जैसे आपको यहाँ पे नीचे जो फिगर दिया हुआ है यहाँ पर भी आपको दिख रहा है कि जो चीजें हैं इस तरीके से वेव के फॉर्म में है। यहाँ पर आपने देखा होगा कि जो आपके डेजर्ट्स होते हैं वहां पर इस तरीके का होता है, ठीक है। मैं आपको थोड़ा सा इसकी एक अच्छी फिगर और दिखाता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा देखिएगा। ये देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से ये देखिए यहाँ पर ये जो है एक तरीके से ये वेव का फॉर्म है, यहाँ पर ये सारा का सारा इस तरीके से ही जो वेव है, जो लैंड फॉर्म्स है वो आपके होते हैं इन दी डेजर्ट्स, और इन्हीं को बोला जाता है अनड्यूलेटिंग टोपोग्राफी, ठीक है। अनड्यूलेटिंग टोपोग्राफी इन्हीं को बोला जाता है, समझ गए आप, ठीक है। चलिए वापस से चैप्टर में चलेंगे। आइए देखिए, this region receives low rainfall below 150 mm per year. यहां पर जो बारिश है वो बहुत कम होती है, 150 mm से कम पूरे के पूरे साल में, ठीक है। तो इसलिए यहां पर क्या होता है कि एरिड क्लाइमेट है, यानी कि सूखा क्लाइमेट है, और वेजिटेशन कवर जो है वो बहुत कम है, क्योंकि सीधी सी बात है अगर बारिश ही नहीं होगी तो वेजिटेशन कवर कहां से होगा, ठीक है ना। और it is because of this characteristic features that this is also known as Marusthali. Marusthali जो वर्ड है इसका मतलब होता है लैंड ऑफ द डेड, ठीक है, लैंड ऑफ द डेड. अब इसको लैंड ऑफ द डेड क्यों बोला गया है? देखिए, एक तो पहले सूखा है, आपको एक तो वहां का जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है थोड़ा बहुत डेजर्ट का पता होगा, ठीक है, कि एक तो पहले यहाँ पर सूखा है, पानी है नहीं, ठीक है, पानी है नहीं, वेजिटेशन है नहीं। दूसरा यहाँ पर टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है, तो इस तरीके के टेम्परेचर में आदमी या कोई भी पशु पक्षी या कोई भी जानवर है, पेड़ पौधे, वो मरी तो जाएंगे, है ना, वो यहाँ पर सर्वाइव तो कर नहीं सकते, तो इसलिए इसको बोला गया है मरुस्थली। और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि डेजर्ट्स में जो मेन आपका जो मेजर पार्ट जो होता है वो कोई एनिमल अगर वहां पर सर्वाइव कर सकता है अच्छे तरीके से तो वो कैमल ही होता है, ठीक है, क्योंकि कैमल का आपको पता है कि वो काफी दिनों तक बिना खाए और बिना पानी पिए जो है वो सर्वाइव कर सकता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा कि उसको मरुस्थली क्यों बोला जाता है, क्योंकि इसके जो फीचर्स हैं, कैरेक्टरिस्टिक फीचर की यहाँ पर बारिश बहुत कम होती है, वेजिटेशन कवर नहीं है, इस वजह से इसको बोला जाता है Marusthali, that is the land of the dead, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। आगे लिखा गया है कि it is believed that during the Mesozoic era, जो मीजोजोइक एरा हुआ करता था उस समय से ये बिलीव किया जाता है कि this region was under the sea, ये जो रीजन है ये पानी के अंदर रहा होगा, समुद्र के अंदर रहा होगा, ठीक है। और इसको कैसे कोरोबोरेट किया गया है कि बाय द एविडेंस, जो हमें एविडेंस मिले हैं available at the wood fossils park at Akal and marine deposits around Brahmasar near Jaisalmer. हमें वहां पर जो वुड के फॉसिल्स मिले हैं उससे ये पता लगता है कि मीजोजोइक एरा के दौरान ये जो रीजन है, ये जो ग्रेट इंडियन डेजर्ट का पार्ट है, ये समुद्र के नीचे रहा होगा, ठीक। और जो approximate age of this wood fossils जो है वो अराउंड 180 मिलियन साल पुरानी है, ठीक है। तो दो, the underlying rock structure of the desert is an extension of the peninsular plateau. हमें पता है कि जो इसका मतलब जो नीचे का पार्ट है, मतलब आप कह सकते हैं कि सरफेस से जो नीचे का पार्ट है, जो अंदर की सतह है, सतह से अंदर का पार्ट, उसका जो रॉक स्ट्रक्चर है वो जो नीचे का पेनिनसुलर पार्ट है, जो पेनिनसुलर की पठार है, उसी का एक एक्सटेंशन है, ठीक है। लेकिन जो इसके सरफेस में जो जिस तरह की कंडीशन है, जैसे कि एक्सट्रीम एरिड कंडीशन है सरफेस पे, उसकी वजह से क्या है कि जो सरफेस है वो आपका फिजिकल विदरिंग और विंड एक्शंस की वजह से क्या हो चुका है कि एक तरीके से आप कह सकते हैं कि जैसा आज दिखता है आपको, ठीक है, कि एक तरीके से सैंडी हो चुका है और एरिड हो चुका है, वो इस वजह से हुआ है क्योंकि वहां पर फिजिकल विदरिंग हुई है और विंड एक्शन जो है वो ज्यादा है, ठीक। Some of the well pronounced desert land features present here are mushroom rocks, ठीक है, shifting dunes and oasis. Mostly ये है सदर्न पार्ट में। मशरूम रॉक्स क्या होता है, आपको पता है कि इस तरीके का जो रॉक्स है, यानी कि इस तरीके का जैसे लैंड है, ठीक है, मान लीजिए आप ये पूरी की पूरी लैंड थी पहले, अब क्या हुआ कि इस पोर्शन में आपका विदरिंग होती चली गई, ठीक है, तो ये नीचे का पार्ट ऐसे पतला रह जाएगा और ये ऊपर का ऐसे बड़ा सा रह जाएगा, ठीक है, तो इसी को बोला जाता है मशरूम रॉक, क्योंकि ये मशरूम के शेप का होता है, ठीक है, इसको बोला जाता है मशरूम रॉक, ठीक। फिर आपको पता है कि जो ड्यून्स है, यानी कि जो सैंड ड्यून्स है, वो शिफ्ट करते हैं, क्यों? क्योंकि जो विंड्स के साथ, जब वो विंड्स के साथ उनका मूवमेंट होगा, जब विंड्स उन पर फोर्स लगाएगी तो वो मूव करेंगे, ठीक है। उसके बाद एक वर्ड दिया गया है ओएसिस। ओएसिस का मतलब होता है ऐसा पार्ट, ऐसा थोड़ा सा फर्टाइल पार्ट कहीं कहीं पर होता है डेजर्ट में, जहां पर बेसिकली आपको पानी देखने को मिलता है और थोड़ा बहुत आपको वहां पर वेजिटेशन भी देखने को मिलती है, ठीक है। इसको देखते हैं कैसा दिखता है ये। ये देखिए, ये आपको दिख रहा है कि यहाँ पर चारों तरफ पूरा का पूरा देखिए, यहाँ पर सारा का सारा डेजर्ट है, ठीक है, दूर दूर तक यहाँ पर डेजर्ट है, और लेकिन यहाँ पर जो थोड़ा सा रीजन है, यहाँ पर आपको अच्छी खासी हरियाली सी दिख रही है, थोड़ा सा पानी सा दिख रहा है, ठीक है, तो इसी चीज को बोला जाता है ओएसिस, ठीक है। ये एक डेजर्ट का बेसिकली एक मतलब एक डिस्टिंग्विशिंग फीचर आप कह सकते हैं कि किसी किसी रीजन में ऐसा होता है कि पानी भी होता है और थोड़ा बहुत वेजिटेशन भी होती है उसके आसपास, लेकिन बाकी आप दूर दूर तक देख सकते हैं कि कहीं पर भी इसमें और कोई हरियाली का नामो निशान नहीं है, बिल्कुल भी ये पूरी तरीके से मरुस्थली ही है एक तरीके से, ठीक है। चलिए वापस चलेंगे चैप्टर में। चलिए आगे लिखा गया है कि on the basis of orientation the desert can be divided into two parts, ठीक है। ओरिएंटेशन के आधार पर इस डेजर्ट को जो है वो दो पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है। पहला है कि जो नॉर्दर्न पार्ट है that is sloping towards Sindh, ठीक है, जो हमारा पाकिस्तान का सिंध एरिया है उसके तरफ को इसका स्लोप है, ठीक। और जो सदर्न पार्ट है उसका जो स्लोप है that is towards the Rann of Kutch, ठीक है, जो नीचे गुजरात की तरफ को जो रन ऑफ कच्छ है वहां की तरफ को इसका स्लोप है, यानी कि नॉर्दर्न पार्ट का आप कह सकते हैं कि सिंध की तरफ को है और साउथ की तरफ जो साउथ का पार्ट है उसका जो स्लोप है वो रन ऑफ कच्छ की तरफ को है, ठीक है। मोस्ट ऑफ द रिवर्स जो है इस रीजन की वो एफीमेरल है, ठीक है। एफीमेरल का मतलब है कि वो ज्यादा टाइम तक नहीं बहती, मतलब दे लास्ट फॉर, आप यहां पर लिख सकते हैं एफीमेरल का मतलब होता है लास्ट फॉर Very short time, very short time, यानी कि वो बहुत कम टाइम तक। क्यों? अब देखिए इसका रीजन भी यहां पर दिया गया है। The Luni river flowing in the southern part of the desert is of some significance. अब यहां पर होता क्या है, देखिए लो प्रेसिपिटेशन, प्रेसिपिटेशन का मतलब है कि किसी भी तरीके से पानी अगर आ रहा है तो, ठीक है, बारिश के फॉर्म में, या फिर आप कह सकते हैं कि बर्फ पड़ने के फॉर्म में, स्नो के फॉर्म में, ठीक है, हेल स्टॉर्म के फॉर्म में। अब यहां पर आपको पता है कि रेगिस्तान में यानी डेजर्ट में बर्फ, स्नो और हेल स्टॉर्म ये तो आप भूल जाइए, ठीक है, यहाँ पर बारिश तो ढंग से होती नहीं है। तो पहली बात तो यह कि यहाँ का प्रेसिपिटेशन बहुत कम है, और दूसरी चीज यह है कि टेम्परेचर बहुत ज्यादा है और एरिड कंडीशंस है, इसकी वजह से इवेपोरेशन बहुत ज्यादा है, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर वाटर डेफिसिट है, यानी कि पानी की यहाँ पर बहुत ज्यादा कमी है। इसी वजह से आप कह सकते हैं कि जो यहाँ की नदियां हैं, मोस्ट ऑफ द रिवर जो है वो भी एफिमरल है, यानी कि वो भी ज्यादा समय तक नहीं बहती, ठीक। There are some streams which disappear after flowing for some distance and present a typical case of inland drainage by joining a lake or a playa. ठीक है, यहां पर क्या होता है कि कोई नदी है, मान लीजिए जैसे यहां से कोई नदी है, अपने सोर्स से ऐसे करके बह रही है, और वो थोड़े समय के बाद जाके क्या होगा कि या तो वो किसी लेक से जुड़ जाएगी, ठीक है, और या फिर किसी वो प्लाया से जुड़ जाएगी। प्लाया क्या होता है? प्लाया मैंने आपको जब हमने अपनी फंडामेंटल्स ऑफ फिजिकल Geography में ये चीज को कवर किया है, ठीक है, लैंडफॉर्म्स में हमने इस पार्ट को कवर किया है चैप्टर 7 में, कि प्लाया एक इस तरीके का पार्ट होता है। सपोज करिए मैं आपको यहां पर बना के दिखाता हूं, ठीक है, देखिए प्लाया क्या होता है। सपोज करिए ये कोई चारों तरफ ऐसे करके माउंटेन्स है, ठीक है, अब आप इसको कैसे समझेंगे, ऐसे करके, ठीक है, ऐसे करके समझ लीजिए ये माउंटेन्स है चारों तरफ, यहाँ बीच में, अब माउंटेन से क्या होगा, जो ड्रेनेज होगा वो इस तरफ को होगा, यानी कि पानी यहाँ पर आके इकट्ठा होगा, ठीक है, और थोड़े टाइम तक यहाँ पर पानी रहेगा। अब पानी यहाँ पर रहेगा, कुछ देर के बाद क्या होगा कि इवेपोरेशन होगा तो ये पानी उड़ जाएगा, ठीक है, पानी उड़ेगा तो यहां पर अब सिर्फ क्या बच जाएगा, सॉल्ट, ठीक। इस तरीके का जो यहाँ पर लैंडफॉर्म बनता है पानी वाला, ठीक है, कि पानी यहाँ पर बीच में भरा हुआ है, that is known as playa, उसको बोला जाता है प्लायास, ठीक है। ये हमने कवर किया हुआ है, अच्छे से डिटेल में कवर किया हुआ है, यहाँ पर मैं बहुत ज्यादा डिटेल में कवर नहीं करूंगा। मैंने आपको पहले भी बताया है कि जो भी फिजिकल Geography के लैंडफॉर्म्स हैं, जो कंसेप्ट्स हैं, वो यहां पर कवर नहीं किए जाएंगे, क्योंकि उसकी वजह से फिर क्या है कि पूरा का पूरा डिस्कशन एक अलग ही लाइन पे चला जाएगा, ठीक है। I hope आप लोग समझ सकते हैं। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है इस तरीके से पढ़ाने में तो प्लीज बताइएगा, ठीक है, मैं कुछ और ट्राई करने की कोशिश करूंगा, लेकिन प्लीज इस बात का जवाब मुझे जरूर बताइएगा कि मैंने जो चीज बोली है कि मैं यहां पर फंडामेंटल्स ऑफ फिजिकल Geography, या फिर आप कह सकते हैं कि फिजिकल Geography रिलेटेड जो कंसेप्ट्स हैं, ठीक है, जो कि हमारे पहली वाली बुक में कवर हो चुके हैं, उनको यहां पर मैं कवर नहीं करूंगा डिटेल में, ठीक है। प्लीज इसके बारे में मुझे अपना सुझाव नीचे दीजिएगा, ठीक। चलिए आगे दिया गया है कि the lakes and the playas have brackish water which is the main source of obtaining salt. मैंने आपको बताया कि जिस तरीके से इसमें ब्रैकिश वाटर होता है, क्योंकि पानी में नमक घुला हुआ होता है तो वाटर इवेपोरेट हो जाता है, तो ये सॉल्ट जो है फिर हम वापस वहां से निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे।
ये हो गया आपका इंडियन डेजर्ट। ठीक, अगला अब हम देख लेते हैं अपना fifth physiographic division, that is your coastal plains. ठीक, देखिए कोस्टल प्लेन्स इंपॉर्टेंट है। You have already read that India has a long coast line. हमने पढ़ा हुआ है कि इंडिया की कोस्ट लाइन जो है वो बहुत बड़ी है। On the basis of the location and active geomorphological processes इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला है वेस्टर्न कोस्ट, दूसरा है ईस्टर्न कोस्ट, यानी कि पश्चिमी तट और पूर्वी तट। ठीक, western coastal plains are an example of submerged coastal plain. ठीक है, सबमर्ज्ड कोस्टल प्लेन मैंने डिस्कस किया हुआ है वैसे, ठीक है, लेकिन चलिए आज मैं थोड़ा सा बता देता हूं, आगे से मैं ये कंसेप्ट जो है वो डिस्कस नहीं करूंगा। सबमर्ज्ड कोस्टल प्लेन का मतलब ये होता है, देखिए सपोज करिए ये आपकी कोई लैंड है, ठीक है, दिस इज योर लैंड, ठीक, और ये आपका समुद्र का पार्ट है, ये आपका सी है, ठीक। अब आपको पहले क्या हो रहा है कि पहले आपको इतने रीजन की लैंड जो है वो दिख रही है, ठीक है, इतने रीजन की लैंड दिख रही है। अब मान लीजिए ये समुद्र का जो पानी है ये बढ़ गया, ठीक है, अब पानी यहां तक आ गया, तो अब आपको सिर्फ इतनी लैंड दिखाई देगी, समझ पाए, यानी कि जो इतना एरिया ऑफ लैंड था ये पानी के अंदर चला गया। दिस इज द पार्ट और this is the kind of जो कोस्टल प्लेन है, this is known as your submerged coastal plain. ठीक है, अभी इसमें एक दूसरा भी होता है, that is your emergent coastal plain, मैं वो भी बता देता हूं कैसा होता है। जस्ट इसका अपोजिट है वैसे वो, क्योंकि अभी आगे वो वर्ड आएगा तो आपको पहले से पता होना चाहिए कि जैसे मान लीजिए ये लैंड है, ठीक, और ये यहां पर सी है, तो अभी आपको कितना जो कोस्टल का कोस्ट का जो एरिया कितना लैंड दिख रही है, ये लैंड दिख रही है। अब धीमे थोड़े समय के बाद मान लीजिए ये पानी थोड़ा सा रिट्रीट होता है समुद्र का और सी ये हो जाता है, यानी कि सी अब केवल यहां तक रह गया, तो अब आपको इतना एक्स्ट्रा एरिया ऑफ लैंड जो है वो भी दिखने लगेगा। ठीक है, यानी कि पहले जो आपको केवल इतना सा लैंड दिख रहा था वो अब ये पूरा का पूरा लैंड आपको दिखने लगेगा। ठीक है, यानी कि आप कह सकते हैं कि जो कोस्ट है वो समुद्र की तरफ को बढ़ा है, ठीक है, समुद्र की तरफ को बढ़ा है, तो इसी तरीके के कोस्ट को बोला जाता है एमरजेंट कोस्ट। ठीक है, और इसमें क्या हो रहा है कि जो आपका कोस्ट है वो लैंड की तरफ को बढ़ा है, रिट्रीटिंग लैंडवर्ड। ठीक है, और इसमें आप कह सकते हैं that is advancing seaward. ठीक है, मैं चाहे तो आपको ये दो वर्ड जो मैं बोल रहा हूं ये लिख देता हूं, दिस इज रिट्रीटिंग लैंडवर्ड, जिसमें जो कोस्ट है that is retreating landward, और इसमें जो कोस्ट है this is advancing seaward. ठीक है, इसमें कोस्ट जो है वो आगे बढ़ रहा है, that is advancing seaward. ठीक, एडवांसिंग कोस्ट और सबमर्ज्ड कोस्ट यही होता है, सबमर्ज्ड और रिट्रीटिंग कोस्ट। ठीक है, इमर्जेंट कोस्ट। इसका बाकी जो इसमें किस तरीके के लैंडफॉर्म्स बनते हैं, ठीक है, जो आपके सी क्लिफ्स वगैरह बनते हैं और आपका वेव कट लैंडफॉर्म बनता है, वो सारे के सारे जो चीजें हैं वो हमने फिर से, मैं फिर कहूंगा कि उस बुक में कवर की हुई है फंडामेंटल्स ऑफ फिजिकल Geography में। अगर आप इंटरेस्टेड है, अगर आपने नहीं पढ़ा है और आपको नहीं पता है वो चीजें, तो प्लीज जाके वहां से रेफर कर लीजिए। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं।
अब इसमें लिखा गया कि जो वेस्ट कोस्टल प्लेन है वो आपका सबमर्ज्ड कोस्ट है। मतलब सबमर्ज्ड कोस्ट का मतलब आप समझ गए कि पहले ज्यादा एरिया ऑफ लैंड दिख रहा था, अब कम एरिया ऑफ लैंड दिख रहा है, यानी कि ये वाला जो एरिया है वो पानी के अंदर जा चुका है, ठीक। तो इसीलिए बोला गया है कि it is believed that the city of Dwarka, which was once a part of the Indian mainland situated along the west coast, is submerged under water. अब आप समझ सकते हैं कि द्वारका मतलब मान लीजिए आप इस एरिया में हुआ होगा कभी, जो मैं बात कर रहा हूं, अब ये वाला जो है ये सबमर्ज्ड कोस्ट बन गया तो ये पानी के अंदर डूब चुका है, ठीक है। चलिए, because of this submergence, it is a narrow belt and provides natural conditions for the development of ports and harbors, ठीक है। क्योंकि <clears throat> अब क्या हो रहा है कि ये सबमर्ज कर रहा है, ये आपको लिखा गया है कि सबमर्ज कर रहा है, तो इसकी वजह से क्या है कि ये जो कोस्ट है, आप समझ सकते हैं कि ये कोस्ट जो है नैरो कोस्ट है, ठीक है, ये वाइडर कोस्ट नहीं है। ईस्टर्न कोस्ट जो है वो वाइडर है, वेस्टर्न कोस्ट जो है वो हमारा नैरो है। और आपसे सवाल पूछा जाएगा कि क्यों है, तो उसका जवाब आपने बताना है because it's a submerged coast, ठीक है, वो सबमर्ज्ड कोस्ट है इसलिए, ठीक। और यहां पर सबमर्ज्ड कोस्ट होने की वजह से आपके कुछ पोर्ट्स एंड हार्बर्स भी हैं, जैसे कि कांडला पोर्ट है, मझगांव है, जेएलएन जवाहरलाल नेहरू, नवाशेवा, मरमागांव, मैंगलोर, कोचिन, ये कुछ इंपॉर्टेंट पोर्ट्स हैं यहां पर, ठीक है। These are some of the important natural ports located along the west coast, ठीक है। कोस्ट जो आपके पोर्ट होते हैं, पोर्ट्स एंड हार्बर्स के लिए आपका सबमर्ज्ड कोस्ट होना जरूरी है, क्योंकि अगर क्या है, देखिए मान लीजिए ये आपका इस तरीके से लैंड है, अब लैंड आपके अगर ये वाला पार्ट जो है बहुत दूर तक होगा, सपोज करिए यहां तक अभी सी है, तो इसमें जो शिप है वो यहां पर आ सकता है, ठीक है। अब अगर मान लीजिए ये बहुत ज्यादा दूर है, सपोज कर लीजिए मैं आपको इसको ऐसे बताऊं, एक मिनट कैसे बताऊं मैं इसको, चलिए मैं यहां पर बना के देखता हूं, एक मिनट रुकिए, इसको मिटाते हैं। देखिए सपोज करिए ये आपकी लैंड है, ठीक, इसको इस कलर से बनाते हैं, थोड़ा सा समझ में आना चाहिए। सपोज करिए ये लैंड है, ठीक है, यानी कि ये कोस्ट है। अब इसमें हम बात कर रहे हैं कि सबमर्ज्ड कोस्ट है, यानी कि यहां तक इसमें पानी है, ठीक है। तो यहां तक अगर इसमें पानी है तो यहां तक इसमें जहां जा सकता है, राइट। अब अगर मान लीजिए ये एमरजेंट कोस्ट है, एमरजेंट कोस्ट का मतलब है कि ये लैंड है और पानी यानी कि कोस्ट है और जो पानी है वो काफी दूर होगा, ठीक है, ये आप बात समझते हैं, पानी बहुत दूर होगा क्योंकि ये एमरजेंट कोस्ट है। तो अब जो शिप है वो केवल यहीं तक आ सकता है, ठीक है। तो इस तरीके का अगर कोई शिप यहां तक आ सकता है केवल, तो इसकी वजह से क्या होगा कि यहां पर अब आप कह सकते हैं कि जो पोर्ट है और जो हार्बर है वो आप नहीं बना सकते, क्योंकि ये लैंड का जो पोर्शन है वो बहुत दूर तक है। समझ पाए आप? पोर्ट एंड हार्बर होने के लिए ये जो लैंड का पोर्शन है ये कम होना चाहिए, और जो सी है वो आप एक तरीके से कह सकते हैं कि वो लैंड के पास होना चाहिए, या काफी ज्यादा बड़े, मतलब आप कहेंगे कि जो ये कोस्ट है that could be should be a submerged coast, ठीक है। समझ पाए कि लैंड का जो पोर्शन है वो कम होना चाहिए for the development of a port और अ हार्बर, ठीक है। चलिए इसी में आगे देखेंगे क्या लिखा गया है। आगे लिखा गया है कि extending from the Gujarat coast in the north to the Kerala coast in the south. ये गुजरात से स्टार्ट होता है नॉर्थ में और केरला तक जाता है और साइड के तट तट से ये होते हुए जाता है, ठीक है, मतलब ये कोस्टल एरिया से होते हुए जाता है। The western coast may be divided into following divisions, ठीक है, the Kutch and Kathiawar coast in Gujarat, ठीक है, Konkan coast in Maharashtra, Goan coast and Malabar coast in Karnataka and Kerala respectively, ठीक है। आप थोड़ा सा अपने मैप में देखिएगा इंडिया का, मैं कहूंगा कि आप इसके लिए पॉलिटिकल मैप भी देख सकते हैं स्टेट्स पता करने के लिए कि जो वेस्टर्न कोस्ट है वो कौन-कौन सी स्टेट्स में है, ठीक है। तो सबसे पहले आप देखिएगा ऊपर से गुजरात, जहां से हम कच्छ से स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, गुजरात, उसके बाद आपका आ जाता है महाराष्ट्र, साइड में आप देखिएगा गोवा, ठीक है, उसके नीचे आप आ जाएंगे कर्नाटक और फिर केरला। तो ये सारी की सारी जो स्टेट्स हैं जिनमें ये वेस्टर्न कोस्ट है, ठीक है। कंफ्यूजन के लिए ध्यान रखिएगा, मतलब कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, उसके लिए ध्यान रखिएगा कि तमिलनाडु, तमिलनाडु जो है that is not the part of western coast. Western coast का तमिलनाडु जो है वो पार्ट नहीं है, ठीक है, वेस्टर्न कोस्ट का पार्ट ये नहीं है तमिलनाडु, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे, the western coastal plains are narrow in the middle and get broader towards the north and the south, यानी कि ये बीच में थोड़ा सा पतले हैं, नैरो हैं, ठीक है, और नॉर्थ की तरफ को और साउथ की तरफ को थोड़ा सा ब्रॉडर है, चौड़े हैं, ठीक। The rivers flowing through this coastal plains do not form any delta, जो इस तरफ की नदियां हैं यानी कि वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स, ठीक है। थोड़ा सा एग्जांपल के तौर पे मैं बता देता हूं वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स कौन सी है जो मेजर है। आप गुजरात के पास थोड़ा सा नीचे देखिएगा, मैप में हम लोगों ने बनाई भी थी नर्मदा और तापी, ठीक है, नर्मदा और तापी नदियां हमने बनाई थी जिनके बीच में हमने बनाई थी सतपुड़ा रेंज, ठीक है, वो देखिएगा वो वेस्ट फ्लोइंग नदियां हैं। तो वो नदियां जनरली क्या है, जो वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं वो डेल्टा नहीं बनाती, ठीक है। आगे लिखा गया है the Malabar coast has got certain distinguishing features in the form of kayals, that is backwaters, which are used for fishing, inland navigation and also due to its special attraction for the tourist, ठीक है। Every year the famous Nehru Trophy Vallamkali, that is a boat race, is held in Punnamada Kayal in Kerala, ठीक है। केरला में आपने ये वर्ड सुना होगा, बैकवाटर्स बहुत फेमस है, ठीक है। मैं बताता हूं आपको, इसको डायग्राम के हेल्प से बताता हूं मैं ये ब्लैक बैकवाटर्स जो है वो क्या होता है, ठीक है। आइए देखते हैं, इसको बना के देखते हैं। देखिए सपोज करिए, थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा इसको, ठीक है। सपोज करिए ये आपका सी का पार्ट है, सी या ओशन का पार्ट है ये, ठीक है, ये वाला, और यहां पर आपका लैंड है, ये बीच में आपकी यहां पर लैंड है, ठीक। अब इस तरीके से जब समुद्र का पानी, जब वेव्स आएंगी इस तरफ को, तो वेव्स कैसे ट्रेवल करती हैं, ऐसे आप लोगों को पता है कि वेव्स ऐसे करके आई को ट्रेवल करेंगी, ठीक है। और थोड़े टाइम के बाद क्या होता है कि पानी ऐसे आता है और फिर वेव्स जो है वो वापस चली जाती है। ये तो बेसिक कंसेप्ट है, ये सब आप लोगों को पता है, ठीक है। अब कभी कैसा होता है कि ये जो लैंड का पोर्शन है इसमें से कुछ पानी जो है वो वापस नहीं जा पाता, ठीक है, यानी कुछ पानी यहां से आया और वो वापस नहीं जा पाता है, तो कुछ पानी जो है वो इस रीजन में चला जाएगा, ठीक है।
और इस रीजन में जाने से क्या होगा कि यहां पर मान लीजिए आप एक लेक टाइप का बन जाएगा इस रीजन में, ठीक है, यहां पर एक लेक टाइप का बन जाएगा, वो कितना भी बड़ा हो सकता है डिपेंडिंग अपॉन कि वहां का एरिया कितना वहां पर खाली है। और इसी लेक को बोला जाता है बैकवाटर। समझ पाए? एक बार फिर से बता देता हूं मैं कि सी और ओशियन है उसमें से जो वेव है वो वेव आगे की तरफ को ट्रेवल करेंगी ऐसे, ठीक है, तो सारे के सारी वेव्स, कभी क्या होता है कि सारा का सारा पानी जो है वेव से वो वापस नहीं जा पाता है, ठीक है, और वो कुछ इस रीजन में चला जाता है। सपोज कर लीजिए इसका अगर मैं आपसे कहूं कि आप लैंड का व्यू समझिए कि लैंड जो है वो थोड़ा सा ऐसी है, मतलब समझ पाए कि बीच में थोड़ा सा ऊंची है और इधर की साइड में स्लोप है और इधर की साइड में भी स्लोप है, यानी कि यहां से जो सी की तरफ से पानी आएगा, ठीक है, कुछ पानी तो वापस चला जाएगा और जिस पानी ने इस पॉइंट को पार कर लिया वो पानी जो है फिर वो वापस इधर चला जाएगा, वो वापस इधर नहीं जा सकता। समझ पाए कि लैंड जो है वो बीच में थोड़ा सा ऊंची सी है, मान लीजिए इस तरीके से, ठीक है। जनरली ऐसा होता भी है कि पानी जो है वो स्लोप से नीचे चला जाता है तो फिर वो वापस इधर की तरफ को नहीं जा पाता, ठीक है। और यहां पर आपका जो एरिया बनेगा ये आपका बन जाएगा यही लेक या फिर बैकवाटर, ठीक है। और इस तरीके के जो फीचर्स हैं, ये आपका जो फॉर्मेशन है ये केरला में बहुत ज्यादा फेमस है, ठीक है। तो I hope ये आप समझ गए होंगे कि बैकवाटर क्या है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए आगे दिया गया है कि as compare to the western coastal plain, western coastal plain के कंपैरिजन में जो ईस्टर्न कोस्टल प्लेन है वो ब्रॉडर है, यानी कि वो चौड़े हैं, and is an example of the emergent coast. Emergent coast क्या है वो मैं आपको समझा चुका हूं, ठीक है। There are well developed deltas, अब यहां की नदियां जो है वो डेल्टास भी बनाती हैं, ठीक है, and are formed by the rivers flowing eastwards into the Bay of Bengal. और वो कौन सी नदियां हैं जो डेल्टा बनाती हैं, जो ईस्ट फ्लोइंग है, that is your Mahanadi, Godavari, Krishna, Kaveri. अब तक ये सब आप लोगों के माइंड में इनकी इमेजेस जो है कि कौन सी नदी किस तरफ को बहती है और कौन सी नॉर्थ में है कौन सी साउथ में है, ये I think अब आप, अब तक आप लोगों के माइंड में बिल्कुल अच्छे से बैठ चुकी होगी, क्योंकि हमने इसको मैप में दो तीन बार देख लिया है, ठीक है। और अगर फिर भी किसी को प्रॉब्लम हो रही है तो मैं फिर से कहूंगा कि एक आध बार अपनी एटलस को देखें, अगर आप एटलस का यूज कर रहे हैं या फिर आप मैप का अगर यूज कर रहे हैं तो मैप में देखें, आपको जरूर ये चीज याद हो जाएगी, ठीक है। ज्यादा इसमें परेशान होने की जरूरत नहीं है, दो चार बार देखेंगे तो समझ में आ जाएगा, याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए, because of its emergent nature, emergent nature है कोस्ट का, तो यहां पर मैंने आपको बताया कि पोर्ट एंड हार्बर जो है वो कम है, ये मैं आपको सब चीजें समझा चुका हूं पहले ही, ठीक है। मैं जस्ट आपको यहां पर जो चीज लिखी गई है वो पढ़ के बता रहा हूं। अब जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ है उसकी जो एक्सटेंशन है वो लगभग 500 किलोमीटर तक का होता है सी में, ठीक है, which makes it difficult for the development of good ports and harbours, ठीक है।
अच्छा, तो ये 500 किलोमीटर का मतलब ये जो मैं बता रहा हूं आपको कॉन्टिनेंटल शेल्फ, वो एक तरीके से ये वाला जो रीजन है यही कॉन्टिनेंटल शेल्फ है, ठीक है। कॉन्टिनेंटल शेल्फ इसी को लगभग बोला जाता है। बाकी ज्यादा डिटेल मैं फिर से कहूंगा कि क्लास इलेवेंथ का जो दूसरी बुक है उसमें जाके थोड़ा सा देख लें, लेकिन वैसे अगर आप जनरल टर्म्स में समझें तो यही वाला जो रीजन है इसी को बोला जाता है आपका कॉन्टिनेंटल शेल्फ, ठीक है। अब समझ लीजिए ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो है अगर 500 किलोमीटर तक का होगा तो आप वहां पर पोर्ट किस तरीके से डेवलप कर पाएंगे, पॉसिबल बहुत कम है, पॉसिबिलिटी फिर बहुत कम हो जाती है इस तरीके की, ठीक है। चलिए बाकी नीचे एक क्वेश्चन पूछा गया है, वो मैं आप लोगों से पूछ लेता हूं कि name some ports on the eastern coast, ठीक है। वेस्टर्न कोस्ट पोस्ट के जो नाम थे वो यहां पर दिए गए हैं, कांडला, मझगांव, जेएलएन, ये सारे, ठीक है। ईस्टर्न कोस्ट में अगर कोई इंपॉर्टेंट पोर्ट है तो मेरे को प्लीज दो नाम बताइएगा। चलिए ज्यादा नहीं पूछता हूं, ओनली टू नेम्स, ठीक है, वो नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लास्ट फिजियोग्राफिक डिवीजन हमें देखना है अब, ठीक है, दैट इज योर आइलैंड्स, ठीक। तो आइलैंड्स को देखने से पहले हम एक काम करते हैं कि थोड़ा सा, चलिए पहले थोड़ा सा पढ़ लेते हैं फिर मैप में चलेंगे, ठीक है। पहले देख लीजिए, there are two major island groups in India. ये तो आपको बचपन से पता है कि दो हमारे पास मेजर आइलैंड ग्रुप्स हैं। एक आपका बे ऑफ बंगाल में है, यानी कि एक आप कह सकते हैं कि ईस्टर्न साइड में है, और दूसरा जो है वो अरेबियन सी में है, ठीक है, यानी कि ये जो है वो वेस्टर्न साइड में है, ठीक है। बे ऑफ बंगाल का जो आइलैंड ग्रुप है उसमें 572 आइलैंड्स या आइलेट्स है, ठीक है। आइलेट आइसलेट का मतलब होता है small islands, very small islands, ठीक है। इनकी जो लोकेशन दी गई है वो भी दी गई है कि 6 डिग्री नॉर्थ से लेकर 14 डिग्री नॉर्थ तक है और 92 डिग्री ईस्ट से लेकर 94 डिग्री ईस्ट तक है, यानी कि आप कह सकते हैं कि ये लंबाई में ज्यादा है, ठीक है, क्योंकि जिसका नॉर्थ साउथ एक्सटेंशन देखिए ज्यादा है, 8 डिग्री का है, ठीक है, और ईस्ट वेस्ट जो है वो कम है। वैसे ये आपको पता है, आपने देखा होगा, ये तो मैप में बहुत कॉमन चीज है, ठीक है। The two principal groups of islets जो है including Ritchie's archipelago and Labyrinth island, ठीक है, यहां पर ये चीजें भी हैं, that is your Ritchie's archipelago and the Labyrinth island, ठीक। चलिए, the entire group of islands is divided into two broad categories, जो आप हम बात कर रहे हैं बे ऑफ बंगाल वाले की, यानी कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स की, ठीक है। उसके पूरे के पूरे आइलैंड्स को दो ग्रुप में डिवाइड किया गया है, और वो दो ग्रुप क्या क्या है, Andaman in the north and Nicobar in the south, ठीक है। They are separated by a water body which is called a 10 degree channel, यानी कि जो अंडमान ग्रुप है और जो निकोबार ग्रुप है वो 10 डिग्री चैनल से सेपरेटेड है। It is believed that these islands are an elevated portion of the submarine mountains, ठीक है, कि सबमरीन माउंटेन्स हमने पढ़ा है कि जो पानी के अंदर, वाटर बॉडी के अंदर जो माउंटेन्स होते हैं, जो थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि बाहर आ जाते हैं पानी के सरफेस से, तो उस तरीके के माउंटेन्स से ये बने हुए हैं, ऐसा बिलीव किया जाता है, ठीक है।
However some smaller islands are volcanic in origin, कुछ ऐसे भी हैं जो वॉल्केनिक है, ठीक है। जैसे कि एक एग्जांपल के तौर पे दिया गया है Barren Islands is the only active volcano in India is also situated in the Nicobar Islands. तो यहां पर मैं थोड़ा सा आपसे करेक्शन करवाऊंगा, ठीक है, ये चीज गलत दी हुई है, एक गलती एनसीईआरटी की हमने यहां पर और पकड़ी, ये निकोबार आइलैंड्स नहीं है, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये निकोबार आइलैंड्स नहीं है, इसको पूरा काट दीजिएगा, दिखना नहीं चाहिए ये, ठीक है। जो बैरन आइलैंड्स है वो निकोबार में नहीं है, that is in the Andaman Islands, ठीक है, ये अंडमान ग्रुप का पार्ट है, प्लीज इस मिस्टेक को करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है, फिर से बता रहा हूं, मिस्टेक करेक्ट कर लीजिएगा, निकोबार आइलैंड्स में ये बैरन आइलैंड नहीं है, it is in Andaman Islands, ठीक है। चलिए अब देखिए आगे लिखा गया है कि जो इसकी, और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पीक्स के नाम दिए गए हैं, ये आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है, कि सेडल पीक कहाँ पर है, North Andaman, Middle Andaman, South Andaman, ये मैं अभी आपको दिखाता हूँ मैप में, ठीक है। थोड़ा सा अभी हम ये वाला पार्ट भी कवर कर लेते हैं, लक्षद्वीप आइलैंड्स वाला, फिर मैं आपको दोनों ही के साथ दिखाऊंगा मैप में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या लिखा गया है। The coastal line has some coral deposits and beautiful beaches, ये यहां पर है। These islands receive convectional rainfall and have an equatorial type of vegetation. तो यहाँ का क्लाइमेट कैसा है, यानी कि यहाँ पर कन्वेक्शनल रेनफॉल होती है और इक्वेटोरियल टाइप ऑफ वेजिटेशन यहाँ पर होती है, ठीक है। जो अरेबियन सी में आइलैंड्स हैं उसमें भी दो आइलैंड्स हैं main, that is your Lakshadweep and Minicoy, ठीक है। These are scattered between 8 degree north to 12 degree north and 71 degree east to 74 degree east longitude, ठीक है। These islands are located at a distance of, ये लगभग जो केरला का कोस्ट है उससे लगभग 280 से 480 किलोमीटर की दूरी पर है। The entire island group is built up of coral deposits. तो आपसे अगर पूछा जाए कि कौन सा कोरल डिपॉजिट से बना हुआ है तो वो आपका मेजर है लक्षद्वीप आइलैंड्स या फिर जो अरेबियन सी में आइलैंड्स है वो, ठीक है। There are approximately 36 islands of which 11 are inhabited. तो ध्यान रखिएगा कि यहां पर आइलैंड्स की संख्या भी कम है, ठीक है। बे ऑफ बंगाल में देखा था हमने, जो हमारे अंडमान एंड निकोबार है वहां पर ज्यादा है, ठीक है, यहां पर कम है। और 36 में से सिर्फ 11 में इनहेबिटेड है, मतलब सिर्फ 11 में ही जो है लोग रहते हैं, ठीक। इसमें से भी जो मिनिकॉय आइलैंड है वो लार्जेस्ट आइलैंड है, ठीक है, जिसका एरिया दिया गया है 453 या 453 स्क्वायर किलोमीटर का, ठीक। एंटायर ग्रुप है is broadly divided by the 10 degree channel, north of which is the Amini Island and to the south of the Cannanore Islands, ठीक है। साउथ में कैनानोर आइलैंड है, नॉर्थ में अमीनी आइलैंड है, किसके? 10 डिग्री चैनल के, ठीक। The islands of this archipelago have storm beaches consisting of unconsolidated pebbles, shingles, cobbles and boulders on the eastern seaboard. Storm beaches का मतलब क्या होता है कि जब कभी स्टॉर्म आता है, ठीक है, तूफान आता है, तो जो बीच होते हैं, जैसे हमने देखा कि जो जनरली जो कोस्ट कोस्टल एरियाज होते हैं या बीच होते हैं उनमें रेत होती है, ठीक है, सैंड होती है। तो जनरली जो स्टॉर्म बीचेस होते हैं वहां पर क्या होता है कि स्मॉल स्मॉल जो यहाँ पर दिए गए हैं कि ये पेबल्स, कॉबल, शिंगल्स, ये सारे के सारे वहां पर इकट्ठा हो जाते हैं, ठीक है, या फिर छोटे छोटे बोल्डर्स भी आप कह सकते हैं, ठीक है। तो this is the feature of your storm beaches, ठीक है। चलिए इसको मैप में हम थोड़ा सा इन दोनों आइलैंड्स के बारे में देख लेते हैं जल्दी से, फिर ये चैप्टर हमारा जो है वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ये अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स की बात की गई है। ये ऊपर जो है अंडमान आइलैंड्स है, ठीक है। इसी में आप पहले ये देख लीजिए कि ये दोनों के दोनों जो है, एक यहाँ पर वाटर बॉडी है इस तरीके से 10 डिग्री चैनल, ये इससे सेपरेटेड है, ठीक है। This is your 10 degree channel, ठीक। इसके नॉर्थ में आप देख सकते हैं कि अंडमान ग्रुप है, ठीक है, 10 डिग्री चैनल के नॉर्थ में अंडमान ग्रुप है, और 10 डिग्री के साउथ में जो 10 डिग्री चैनल है उसके साउथ में आपके निकोबार आइलैंड्स है, ठीक है। इसमें आप देख लीजिए आपको यहाँ पर पार्ट दिए गए हैं, this is your north Andaman, ठीक है, this is middle Andaman, इसी के नीचे आप देखेंगे तो you have your south Andaman, और यहाँ पर जो है एक लिटिल अंडमान। तो ये चार जो है इंपॉर्टेंट है, जो चार मेजर ग्रुप है वो इंपॉर्टेंट है। कैपिटल का ध्यान रखिएगा, इसकी कैपिटल जो पोर्ट ब्लेयर है that is in South Andaman, ठीक। बैरन आइलैंड के बारे में आपको बताया था, बैरन आइलैंड जो है वो यहां पर है, ठीक है, निकोबार आइलैंड का पार्ट नहीं है, करेक्शन कर लीजिएगा, फिर से याद दिला रहा हूं, ये अंडमान आइलैंड्स का पार्ट है, ठीक है। चलिए ये आपने देखा, इसके बाद नीचे आ जाइए, ये है निकोबार आइलैंड्स, ठीक है। इसमें जो सबसे ऊपर है that is your Car Nicobar island, नीचे आएंगे तो देखेंगे लिटिल निकोबार, और यहां पर है लास्ट में ग्रेट निकोबार, ठीक है। तो जो सबसे सदर्न मोस्ट है आइलैंड कह सकते हैं, जिसमें इंदिरा पॉइंट भी है, आपको पता है, ये देखिए, ठीक है, ये क्या है, this is in Great Nicobar, इसको आप याद रखेंगे, ये ग्रेट निकोबार में है, ठीक है। और बीच में ये चैनल जरूर याद रखिएगा, 10 डिग्री चैनल इंपॉर्टेंट है कि निकोबार आइलैंड का ग्रुप और अंडमान आइलैंड के ग्रुप को कौन सा वाटर बॉडी सेपरेट करता है, that is your 10 degree channel. और ये 10 डिग्री का मतलब कुछ नहीं है, सिंपल है कि यहां से जो ये लैटिट्यूड पास होता है ये 10 डिग्री है, 10 डिग्री नॉर्थ, ठीक है, इसलिए इसका नाम दिया गया है 10 डिग्री चैनल, ठीक है। चलिए ये साइड में आप देख लीजिए, यहां पर लक्षद्वीप भी बनाया गया है, ठीक है। यहां पर आप देख सकते हैं कि देखिए ये अरेबियन सी है, ठीक है, अरेबियन सी में आपको पता है कि लक्षद्वीप आइलैंड्स है, तो यहां पर आप देख सकते हैं this is your Lakshadweep islands. इसमें जो ग्रुप दिया हुआ है ये देख सकते हैं अमनदीवी आइलैंड्स, ठीक है, अमनदीवी आइलैंड्स है, इसी में एक अमीनी आइलैंड है और यहाँ पर यह है कननोर आइलैंड्स। तो यहाँ पर बताया गया था कि अमीनी आइलैंड्स और कननोर आइलैंड्स को जो है वो 10 डिग्री का चैनल सेपरेट करता है, ठीक है। नीचे इसी में और आएंगे, इंपॉर्टेंट ये ज्यादा नहीं है, ज्यादा इंपॉर्टेंट है 9 डिग्री चैनल। 10 डिग्री चैनल जो है वो यहाँ के लिए ही इंपॉर्टेंट है, जनरली अंडमान एंड निकोबार के रिस्पेक्ट में पूछा जाता है वो, ठीक है। यहां पर जो पूछा जाता है this is your 9 degree channel, ठीक है। 9 डिग्री चैनल फिर से मैं वही कहूंगा कि 9 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड है और कुछ नहीं। ये जो है आपका जो मिनिकॉय आइलैंड है, ठीक है, नीचे आप यहां पर देख सकते हैं मिनिकॉय आइलैंड है, ठीक है, this is your Minicoy island. ये मिनिकॉय आइलैंड को आपका जो कैनानोर आइलैंड है उससे सेपरेट करता है, ठीक है, that is your 9 degree channel, ठीक है, ध्यान रखिएगा 9 डिग्री चैनल। अब यहां पर एक और वैसे इंपॉर्टेंट है, इंडिया के रिस्पेक्ट में नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को मतलब चाहूंगा कि आप लोगों को पता हो, ये जो आपका मिनिकॉय आइलैंड है, या फिर आप कह सकते हैं कि पूरा का पूरा जो अंडमान ये लक्षद्वीप आइलैंड जहां पर कंप्लीट होता है, इसके साउथ में एक कंट्री है दैट इज योर मालदीव्स, ठीक है। तो कभी-कभी अगर कंपटीशन की मैं स्पेसिफिकली बात करूं तो कभी-कभी ये क्वेश्चन पूछा जाता है 8 डिग्री, 9 डिग्री और 10 डिग्री चैनल का। तो 10 डिग्री चैनल तो आपको पता है between Andaman island group and Nicobar island group, ठीक है। 9 डिग्री आपको पता लग गया between your Cannanore island and your Minicoy island. तो इंडिया और मालदीव्स, या फिर आप कह सकते हैं कि जो लक्षद्वीप आइलैंड्स है और मालदीव्स, अगर इस तरीके से आप यहां पर लक्षद्वीप बनाए, एग्जांपल के तौर पर बता रहा हूं, ठीक है, तो ये अगर लक्षद्वीप है, this is your Lakshadweep and this one is your Maldives, तो इनके बीच में जो एक चैनल है this is your 8 degree north, यानी कि 8 डिग्री चैनल है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो 8 डिग्री, 9 डिग्री और 10 डिग्री कौन कौन से चैनल है ये आप लोगों को पता होने चाहिए, ठीक है। तो यहां पर आपने सारे के सारे आइलैंड्स को भी देख लिया, समझ गए आप, और ये चैप्टर इसी के साथ कंप्लीट हो रहा है। इसमें थोड़ा सा यहां पर आप ये एक चीज और नोट डाउन कर लीजिए, ये मैं आपको बता रहा हूं। देखिए यहां पर इसकी कैपिटल दिखाई गई है कावरती, ठीक है, कावरती नोट डाउन कर लीजिएगा। कावरती जो है वो कैनानोर आइलैंड्स में है, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको यहां पर दिखाया था अंडमान एंड निकोबार में कि जो पोर्ट ब्लेयर है that is in South Andaman, उसी तरीके से जो कावरती है the capital of Lakshadweep islands that is in Cannanore islands, ठीक है। चलिए, तो चैप्टर यहां पर कंप्लीट होता है ये। तो आई होप आपको चैप्टर जरूर पसंद आया होगा, ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर आया है तो प्लीज लाइक जरूर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स अपने कलीग्स के साथ। कोई भी अगर कमेंट है, कोई क्वेरी है, कोई फीडबैक आप हमें देना चाहते हैं किसी भी चीज़ को लेकर, कंटेंट को लेकर, पढ़ाने के तरीकों को लेकर या किसी भी चीज़ को लेकर, अच्छा बुरा जो भी, तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, ठीक है। क्योंकि चीज़ें अगर आप जब तक बताएंगे तभी उसमें फिर अगर कुछ चीज़ों की इंप्रूवमेंट की ज़रूरत होगी, कुछ इंप्रूवमेंट अगर किया जा सकता है तो वो ज़रूर किया जाएगा, ठीक है। लेकिन उसके लिए आपको प्लीज़ नीचे बताना पड़ेगा, ठीक है, तभी हमें पता लगेगा। बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए हमारा Facebook page, Twitter page, Telegram channel का यूज़ करें। मैं फिर से आप लोगों से रोज़ यही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आजकल कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल में एटलीस्ट जुड़ें, क्योंकि वहाँ पर एक बड़ी कम्युनिटी हम लोग बनाने की कोशिश कर रहे हैं। और जैसे ही आप लोग वहाँ पर आएंगे, ठीक है, आप लोगों को कुछ क्विजेस वगैरह हम लोग देना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। हम लोगों ने सोचा है कि आप लोगों को क्विजेस वगैरह वहाँ पर दिए जाएंगे डेली बेसिस पे, ठीक है, टॉपिक वाइज, सब्जेक्ट वाइज जैसा भी है, तो वो आप थोड़ा सा वहाँ पर आइए, टेलीग्राम वगैरह का यूज़ कीजिए, ठीक है। और बाकी आप लोग आपस में वहाँ पर डिस्कशन वगैरह भी कर सकते हैं, वो उससे भी एक हेल्दी एनवायरनमेंट बढ़ता है पढ़ाई के लिए, ठीक है। बाकी अगर आप हमसे कोई और बात शेयर करना चाहते हैं तो वो हमारी ईमेल आईडी के थ्रू भी हमसे कर सकते हैं, that is OOkul dot C O at the rate Gmail dot com पर, ठीक है।
तो चलिए अगले पार्ट में हम चैप्टर थर्ड को स्टार्ट करेंगे फिर से। लेकिन मैं एक चीज़ कह दूंगा कि कोर्स को प्लीज़ एनरोल कर लीजिए हमारी वेबसाइट के थ्रू जाके, OOkul डॉट सी ओ पे जाके प्लीज़ इसका जो कोर्स चल रहा है, योर India Physical Environment का जो कोर्स चल रहा है, उस कोर्स को ज़रूर एनरोल कर लीजिए। नोट्स और क्विजेस, मैं फिर से कह रहा हूँ, मैं थोड़ा सा फिर से आपसे क्षमा मांगना चाहता हूँ आज भी कि नोट्स प्लस क्विजेस जो है वो अभी तक अपडेट उसमें नहीं हुए हैं, लेकिन होंगे, ठीक है। विल बी अपडेटेड सून, ध्यान रखिएगा मेरी तरफ से ये वर्ड्स हैं, विल बी अपडेटेड सून, और अपडेट जरूर होंगे, परेशान मत होइएगा। कोर्स में जरूर एनरोल कर लीजिए। कोर्स अभी के लिए फिलहाल मैं फिर से वही कहूंगा कि अभी के लिए मैं लिख दे, लिख भी देता हूं अगर किसी को कोई डाउट है तो, फ्री एज ऑफ नाउ, ठीक है। आगे जाके क्या होगा मुझे नहीं पता, लेकिन अभी के लिए कोर्स फ्री है, तो प्लीज़ अगर आप लोगों को चाहिए कि जो नोट्स हैं और जो क्विज है वो आप लोगों को मिले, भले ही थोड़ा टाइम लग सकता है लेकिन मिलेंगे, ठीक है। लेकिन अभी के लिए कोर्स फ्री है तो प्लीज़ जाके कोर्स में एनरोल कर लीजिए, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं अगले पार्ट में अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.